अस्सलाम वालेकुम हाय दोस्तों, आप सब कैसे हैं? अल्लाह करम से आप सब भी ठीक हैं। सबकी दुआ से हम भी ठीक हैं। जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम सब दरगाह पे जाते हैं तो कभी ना कभी तो बूंदी लेके खाते हैं। आज मैं घर पे बनाऊंगी, कैसे बनाते हैं चल के बनाती हैं। एक कप मैं बेसन ले ली हूँ, गिलास पानी ले ली हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक घोल बना लेती हूँ। गाढ़ा घोल बनाना है, पतला घोल नहीं बनाना है। अच्छे से मैं घोल बना लेती हूँ। खाने में बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ मैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मैं घोल बना ली हूँ। आप देख सकते हैं, मैं चम्मच से दिखा देती हूँ। ये ना ज़्यादा गाढ़ा है, ना ज़्यादा पतला है। इसे मैं साइड में रख देती हूँ। इसी गिलास से एक गिलास पानी लगा है, आप देख सकते हैं। बड़ी सी कढ़ाई रख दी हूँ गर्म होने के लिए। यहाँ पे मैं एक कप शक्कर डालूँगी। इसी कप से मैं बेसन ली थी। अब इसी कप से शक्कर डालूँगी। इसी कप से आधा कप मैं पानी डाल देती हूँ। चाशनी बनाना है। चाशनी एक दो तार का नहीं बनाना है, सिर्फ शक्कर गल जाए, हल्की सी गाढ़ी हो जाए चाशनी, बस उतना ही। चाशनी अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं शक्कर भी गल गया है। इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। एक दो तार का इस चाशनी नहीं बनाना है। इसमें मैं थोड़ा सा येलो कलर डाल देती हूँ, तीन कुटी हुई इलायची डाल देती हूँ। इसे अच्छी तरह पका लेती हूँ। इसे मिक्स करना है, पकाना नहीं है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसे मैं उतार देती हूँ गैस पर से। ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो गाढ़ा होने लगेगा। अब मैं दूसरी कढ़ाई रख दी हूँ, इसमें मैं तेल डाल देती हूँ। तेल आपको थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। ये बूंदी तो बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत पसंद आता है सभी को। अक्सर करके ज़्यादातर ये दरगाह पे ही मिलता है। आज मैं वो घर पे बनाऊंगी। तेल को मैं अच्छा गर्म कर ली हूँ, आज को मैं स्लो कर देती हूँ। अब एक कप, एक चम्मच में, बड़े चम्मच, एक छेद वाला चम्मच लेके इसे मैं इस तरह छान लेती हूँ। तेल अच्छा गर्म रहेगा तभी अच्छे से ये बनेगा, नहीं तो नीचे तालू में चिपक जाएगा। और ज़्यादा भी नहीं डालना है, एक छोटा करछुल ही डालना है। ऐसे मैं ठोक देती हूँ ताकि और जितना भी रहे वो नीचे झर जाए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये फूला फूला बन रहा है। हल्का सा इसमें चुटकी भर खाने वाला सोडा डाल दीजिए, उससे बहुत अच्छा बनता है। इसे इस तरह बना लेना है। आप देख सकते हैं, यह इसका पहचान ही रहता है, जब अच्छे से पक जाता है तो ये ऊपर आ जाता है, बुलबुले नहीं रहते हैं। ये हो गया है, इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। सभी को मैं अच्छी तरह छान लेती हूँ। अब इसमें मैं फिर से बैटर को डालूँगी। उसी तरह एक चम्मच पे लेके एक चम्मच पे मैं छानूंगी। तेल अच्छा गर्म ही रहेगा तभी अच्छा बनेगा। अगर थोड़ा ठंडा हो जाए तो फिर से गर्म करके फिर से डालिएगा, बहुत अच्छा बनता है। बहुत कम समय में बन भी जाता है।
और घर पे बनाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। घर का तो हर एक सामान अच्छा रहता है, बाहर का मालूम नहीं कौन से तेल में बनाते हैं। अब देख सकते हैं इसी तरह छान लेना है अच्छे से पका के। जब ये अच्छे से पक जाता है तो ऊपर आ जाता है, इसका वही पहचान रहता है। ये भी हो गया, इसे भी मैं छान लेती हूँ। इसी तरह मैं सभी को बना लेती हूँ, सभी घोल के बेसन को बना लेती हूँ। सभी बेसन को मैं बना ली हूँ। अगर चाशनी गाढ़ी हो जाए या ठंडी हो जाए तो उसे फिर से गैस पे रख के थोड़ा गर्म कर लीजिएगा। ये ज़्यादा गाढ़ी हो गई तो हल्का सा पानी डाल दीजिएगा। चाशनी को मैं हल्का गर्म कर ली हूँ। इसमें मैं सभी बूंदी को डाल देती हूँ। आपको दिखा देती हूँ कितना ये खस्ता बना हुआ है। ऐसे मैं अच्छी तरह मिक्स कर देती हूँ। कलर डालने से इसका कलर बहुत अच्छा रहता है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स कर दी हूँ मैं, आप देख सकते हैं। इसे मैं ढक के एक घंटे के लिए रख देती हूँ। इसे मैं ढक के रख दी थी, आप देख सकते हैं अच्छे से ये फूल गया है। अभी भी नीचे हल्का हल्का है। मैं एक घंटा नहीं रखी थी, थोड़ा कम ही रखी हूँ। आप एक घंटा रखिए, बहुत अच्छे से बनता है ये, पूरा चाशनी सोख लेता है। आप देख सकते हैं इसे मैं एक प्लेट में निकाल ली हूँ। आपको मैं चम्मच से उठा के दिखा देती हूँ। यह रस अंदर तक के भर गया है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। अब दरगाह का बूंदी बना रहे हैं तो ऊपर से थोड़ा गुलाब का पाती डाल देती हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में बहुत टेस्टी है ये। आप घर पे इस तरह बना के खाइएगा या आप इस तरह बनाइएगा, फातिहा कराइएगा, बहुत अच्छा लगता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते अगले वीडियो में।